Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. आज हम करने वाले हैं बाल विकास के अंदर यूनिट फोर में अधिगम के टॉपिक से संबंधित प्रश्न। तो कुछ क्वेश्चन टफ होंगे, कुछ क्वेश्चन इजी होंगे, तो कितना आपको समझ में आते हैं, कितना आपको ये इजी लगते हैं या टफ लगते हैं, तो ये देखेंगे। आपको आकलन जो है वो खुद करना है। तो इससे पहले सामाजिक अध्ययन की जो शिक्षण विधियां हैं उनके प्रश्न जो हैं वो मैं करवा ही रही हूँ। लगभग दो तीन टॉपिक और आपके होंगे और सामाजिक अध्ययन की शिक्षण विधियों से संबंधित सभी प्रश्न आप कर लेंगे, सभी टॉपिक आपके हो चुके होंगे। और वहीं आपकी बाल विकास के अंदर आपकी फोर्थ यूनिट है, फिफ्थ यूनिट आपकी वही शिक्षण विधियों से ही संबंधित है, तो इनको हम कर लेंगे। उसके बाद हम क्या करेंगे, सामाजिक अध्ययन की जो टेस्ट आपका मैंने कहा था उनको स्टार्ट करेंगे। ठीक है, पुनर्बलन के सिद्धांत का प्रतिपादन किया, पुनर्बलन के सिद्धांत का प्रतिपादन किया कोहलर ने, पावलोव ने, फ्रायड ने या हल ने। तो क्या रहेगा इसका सही उत्तर कि पुनर्बलन के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया? सभी सिद्धांत आप बहुत अच्छे से जानते हैं। मैंने भी चैनल पर सेकंड यूनिट, जो कि आपका सिलेबस नहीं आया था तब वो सेकंड यूनिट ही थी अधिगम की, वो मैंने आपको चैनल पर डाली हुई है। यदि आपने सभी सिद्धांत नहीं देखे हैं तो देखिएगा, बिल्कुल डिटेल में बहुत अच्छे से मैंने क्लियर किया है। तो यहाँ देखिए, कोहलर ने पुनर्बलन का सिद्धांत नहीं दिया, उनका सूझ और अंतर्दृष्टि का सिद्धांत था, पावलोव का नहीं था, अनुकूलित अनुक्रिया का सिद्धांत था, फ्रायड का मनोविश्लेषणात्मक सिद्धांत था और पुनर्बलन सिद्धांत प्रतिपादित किया हल ने। आई होप सबका ही सही होगा। क्वेश्चन टू है, पावलोव ने अधिगम का जो सिद्धांत प्रतिपादित किया वह है आत्मीकरण, अनुकूलित अनुक्रिया, आंशिक क्रिया या बहुक्रिया। तो इन चारों में से पावलोव का जो अधिगम का सिद्धांत है वह कौन सा है? तो बिल्कुल साफ-साफ दिखाई दे रहा है कि पावलोव ने अधिगम का जो सिद्धांत प्रतिपादित किया उसका नाम है अनुकूलित अनुक्रिया। तो दोनों सही रहे होंगे आपके क्वेश्चन के आंसर। थर्ड देखिए, निम्न में से पूर्ण कारकवाद के नियमों से जो संबंधित नहीं है वह है समरूपता, निरंतरता, समीपता या विरूपता। क्वेश्चन में क्या पूछा है कि निम्न में से पूर्ण कारकवाद के नियम यानी संपूर्णता का जो अध्ययन करता हो तो वो कौन सा है? सूझ व अंतर्दृष्टि का सिद्धांत। ठीक है, उसकी बात हो रही है, तो वह संबंधित नहीं है। किससे संबंधित नहीं है? समरूपता से, निरंतरता से, समीपता से या विरूपता से। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो यहाँ आंसर जो रहेगा वो क्या रहेगा?
तो आंसर बिल्कुल आंसर रहेगा विरूपता, ठीक है। पूर्ण कारकवाद के नियमन से संबंधित नहीं है विरूपता, समरूपता, निरंतरता और समीपता, ये इससे संबंधित है। सीखने के मुख्य नियमों के अतिरिक्त गौण नियम भी हैं जो मुख्य नियमों को विस्तार देते हैं। तो वो गौण नियम, प्रभाव का नियम, अभ्यास का नियम, निकटता का नियम और प्रयत्न व भूल का नियम। इनमें से सीखने का मुख्य नियम के अतिरिक्त गौण नियम है जो मुख्य नियमों को विस्तार देते हैं। तो गौण नियम इसमें से कौन सा है? तो थॉर्नडाइक ने जो सिद्धांत दिया, प्रयत्न व भूल का सिद्धांत, आपने बहुत अच्छे से याद किया है। तो यहाँ आंसर है निकटता का नियम, ये गौण नियम है, ठीक है। क्वेश्चन फाइव है, एक विकलांग बालक अत्यधिक परिश्रम करके कक्षा में प्रथम आने का प्रयास करता है, इसे किस प्रतिरक्षक प्रणाली में रखेंगे? तो किस रक्षा युक्ति का प्रयोग करेंगे, ठीक है। पुष्टिकरण का, प्रक्षेपण का, प्रतिगमन का या क्षतिपूर्ति का। तो किसका करेंगे? आप लोगों ने रक्षा युक्तियां जो हैं वो आपके बिल्कुल सिलेबस में है और यहाँ से प्रश्न जो है वो आता ही है। तो वह बालक जो है वो कैसा है? विकलांग बालक है, फिर भी वह क्या कर रहा है? ज्यादा परिश्रम करके फर्स्ट आने की कोशिश कर रहा है। तो यहाँ वह कौन सी युक्ति यूज में ले रहा है? वो कर रहा है क्षतिपूर्ति, ठीक है। क्या कर रहा है? क्षतिपूर्ति। अधिगम की सफलता का मुख्य आधार माना जाता है दंड व आरोप को, पुरस्कार व प्रशंसा को, लक्ष्य प्राप्ति की उत्कृष्ट इच्छा को या अधिकारी बनने की इच्छा को। तो यहाँ क्वेश्चन को बहुत अच्छे से समझिए कि जो अधिगम की सफलता है इसका मुख्य आधार किसे माना जाता है। तो यहाँ पर आंसर जो है वो गलत हो सकता है। तो देखिए इसका आंसर क्या रहने वाला है कि कोई भी अधिगम यानी कुछ भी सीखा जाता है तो उसकी सफलता जो है वह दंड व आरोप इस आधार को मानकर नहीं करना चाहिए, ना ही पुरस्कार व प्रशंसा को, ठीक है। हाँ, अधिकारी बनने की इच्छा ये अधिगम की सफलता का आधार हो सकता है, लेकिन केवल एकमात्र अधिकारी बनने की इच्छा ही नहीं, व्यक्तिगत भिन्नता पाई जाती है हर बालक में, तो सबकी अलग-अलग इच्छाएं होती हैं। तो यहाँ पर आंसर रहेगा सी कि कोई भी लक्ष्य प्राप्ति की जो उत्कृष्ट इच्छा है सबसे पहले वही अधिगम की सफलता का मुख्य आधार होती है।
अधिगम को प्रभावित करने वाले घटक हैं उचित वातावरण, प्रेरणा, परिपक्वता या उपरोक्त सभी। तो लर्निंग को कौन-कौन सी चीजें जो हैं वो इफेक्ट करेंगी? उचित वातावरण, प्रेरणा, परिपक्वता या उपरोक्त सभी। तो बिल्कुल आंसर जो है वो सही है कि उचित वातावरण, प्रेरणा, परिपक्वता ये सभी जो है वह अधिगम को प्रभावित करती है। क्वेश्चन नंबर एट है, अनुबंध प्रयोगों में अनुबंधित अनुक्रियाओं का विलोपन किस कारण होता है? प्रत्याशा में कमी के कारण, अवरोध में वृद्धि के कारण, पुनर्बलन की अनुपस्थिति या अंतर्नोद की कमी। तो पावलोव का ही सिद्धांत है जिसमें अनुबंधित अनुक्रियाओं का जो विलोपन है वो किस वजह से होता है? तो आंसर जो है वह रहेगा कि यदि पुनर्बलन की अनुपस्थिति दिखाई देती है तो अनुबंधित अनुक्रियाओं का विलोपन हो जाता है। नाइन्थ क्वेश्चन देखिए, टॉलमैन के सिद्धांत में किस तरह के व्यवहार की व्याख्या पर बल दिया गया है? तो टॉलमैन का सिद्धांत जो है उसका क्या नाम है? साइन थ्योरी है। टॉलमैन के सिद्धांत का क्या नाम है? आप लोगों ने याद किया होगा, चिन्ह अधिगम सिद्धांत। क्रिया प्रसूत व्यवहार, उद्देश्यपूर्ण व्यवहार, आणविक व्यवहार या चवण व्यवहार। तो टॉलमैन के सिद्धांत में किस तरह के व्यवहार की व्याख्या पर बल दिया गया है? तो क्या आंसर रहेगा इसका, फटाफट से सोचिए। तो देखिए यहाँ पर आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर डी, चवण व्यवहार। ठीक है, क्योंकि टॉलमैन के सिद्धांत में व्यवहार की ही बात हुई है। कौन से व्यवहार की? वातावरण के, उस व्यवहार की जहां वह उद्दीपन उपस्थित है जो कि उसे सिखाया जाना है किसी भी व्यक्ति को। ठीक है, टॉलमैन के अनुसार किसी भी व्यक्ति को यदि अधिगम कराना है तो उसके चारों ओर वातावरणीय उद्दीपन जो है वह उपस्थित करने चाहिए। ठीक है, टॉलमैन व्यक्ति के अधिगम में वातावरणीय उद्दीपनों को बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण मानते हैं, तो यह उनका सिद्धांत है। तो यहाँ पर चवण व्यवहार जो है वह टॉलमैन इस पर ज्यादा फोकस करते हैं। जब पूर्व प्राप्त अनुभव नवीन समस्या को हल करने में सहायक होता है, यानी पहले का जो ज्ञान है, अनुभव है, वो नवीन ज्ञान, नवीन जो भी प्रॉब्लम आ रही है उसको सॉल्व करे, तो वह है एक पक्षीय स्थानांतरण, धनात्मक स्थानांतरण, ऋणात्मक स्थानांतरण या उपरोक्त सभी।
तो देखिए आंसर जो क्या रहेगा इसका कि पहले का प्राप्त जो भी एक्सपीरियंस है वो हमारी आने वाली समस्या में हल में हेल्प कर रहा है, तो वो तो एक कैसा ट्रांसफर होगा, धनात्मक ट्रांसफर होगा, धनात्मक स्थानांतरण होगा। यदि आपने ये टॉपिक नहीं देखा है, इसको मैं बार-बार इसलिए कह रही हूँ कि बहुत डिटेल में मैंने आपको ये चीज़ पढ़ाई है। यदि आपने नहीं देखी है प्लेलिस्ट में जाकर देखिएगा कि दो इम्पोर्टेंट यूनिट आपकी, एक फर्स्ट यूनिट और आपकी अधिगम वाली यूनिट मैंने बहुत डिटेल में आप लोगों को नोट्स के द्वारा बहुत अच्छे से समझाई है, जिसमें मैंने आपको एक पक्षीय स्थानांतरण, धनात्मक स्थानांतरण, ऋणात्मक स्थानांतरण, शून्य स्थानांतरण बहुत अच्छे से समझाया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। एक क्वेश्चन जो है वो थोड़ा गलत था, इलेवेंथ क्वेश्चन। फ्राइड के शब्दों में विस्मरण अधोलिखित में से किसका प्रतिफल है? उदांतीकरण का, ह्रास का, अवरोध का या दमन का? फ्राइड के शब्दों में विस्मरण यानी भूल जाना अधोलिखित में से किसका प्रतिफल है? किसका प्रतिफल होगा? उदात्तीकरण का, ह्रास का, अवरोध का या दमन का? तो देखिए यहाँ पर यह किसका प्रतिफल है? यह है दमन का प्रतिफल। नेक्स्ट है क्वेश्चन थर्टीन। जब व्यक्ति असफलता, दुख, पीड़ा को बलपूर्वक भूलने का प्रयास करता है तो इसे क्या कहा जाता है? प्रतिगमन, तदात्मीकरण, प्रक्षेपण या दमन। तो जब व्यक्ति जो है वह असफल हो जाता है, दुख होता है, पीड़ा होता है, तो उसको जानबूझकर भूलने की कोशिश करता है तो उसे क्या कहते हैं? तो यहाँ क्या कहते हैं? उसे कहते हैं दमन। नेक्स्ट है फोर्टीन क्वेश्चन, निम्न में से सीखने अथवा अधिगम का नियम नहीं है। तत्परता का नियम, पढ़ने का नियम, प्रभाव व परिणाम का नियम या अभ्यास का नियम। तो थॉर्नडाइक ने जो तीन नियम दिए थे महत्वपूर्ण नियम, इसके अलावा कुछ गौण नियम भी दिए थे। यहाँ पर तो सीखने के नियम यानी कि जो मुख्य नियम है उनके बारे में पूछा जा रहा है। तो देखिए आंसर क्या है, बिल्कुल दिखाई दे रहा है, पढ़ने का नियम, ऐसा कोई नियम जो है उन्होंने नहीं दिया था। और पांच जो गौण नियम दिए थे वो दिए थे बहु अनुक्रिया का नियम, मानसिक विन्यास का नियम, साहचर्य व्यवहार का नियम, आंशिक क्रिया का नियम, सादृश्यता का नियम। ठीक है, पूछा जा सकता है कि उनमें से गौण नियम कौन सा नहीं है। तो मुख्य नियम तीनों, तत्परता का नियम, अभ्यास का नियम और प्रभाव का नियम। इसके अलावा पांच गौण नियमों को भी आप याद रखिएगा।
निम्नलिखित में से किस परिस्थिति में प्राणी में निष्क्रियता सबसे अधिक पाई जाती है? दंड प्रशिक्षण, अर्जित निसहायता, मुक्ति सीखना या परिवर्तन सीखना। निम्नलिखित में से किस परिस्थिति में प्राणी में निष्क्रियता सबसे अधिक पाई जाती है? तो वह निष्क्रिय कब हो जाएगा? तो देखिए यहाँ पर आंसर क्या रहेगा, अर्जित निसहायता। ठीक है, तो यहाँ तक आपने कितने क्वेश्चन के आंसर दिए हैं आपको ये बताना है। इसके अलावा नेक्स्ट टॉपिक जो है वो अभिप्रेरणा का आपको पढ़ना है और उसमें से कितने क्वेश्चन कर पाएंगे वो हम आगे के वीडियो में देखेंगे, तो आप लोग पढ़ के आइएगा अभिप्रेरणा का टॉपिक। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.